कछुआ और कलहंस एक लोकप्रिय कहानी है जो टीम वर्क और सहयोग के महत्व को सिखाती है। कहानी शुरू करते हैं। एक गर्मी में कछुआ जिस तालाब में रहता था, वो चिलचिलाती धूप के कारण सूखने लगा। कछुए की परेशानी देखकर हंस ने उससे पूछा कि क्या बात है। कछुए ने अपनी स्थिति बताई और कहा कि वो दूसरे तालाब में जाना चाहता है जहां वो आराम से रह सके। हालांकि वो इतनी दूरी तय नहीं कर सका क्योंकि वो धीमा है और तेजी से नहीं चल सकता। अपने दोस्त के लिए खेद महसूस करते हुए गीज ने उसे दूसरे तालाब में ले जाने की पेशकश। कछुआ इस विचार से रोमांचित हुआ और उसने अपने दोस्तों को धन्यवाद दिया। हंसों ने तब सुझाव दिया कि वे कछुए के मुंह में एक छड़ी बांध दे और उसे अपनी चोंच से पकड़ ले ताकि वो उनके साथ उड़ सके। कछुआ योजना के लिए सहमत हो गया और हंस उड़ने लगे। जैसे ही वे एक गांव के ऊपर उड़े, कुछ लोगों ने उन्हें देख लिया और इस विचित्र नज़ारे पर पत्थर फेंकने लगे। पत्थरों में से एक कछुआ को लगा और वो जमीन पर गिर पड़ा और मर गया। अपने दोस्त की मौत से हंस हैरान और दुखी थे। उन्होंने महसूस किया कि अपनी यात्रा शुरू करने से पहले एक दूसरे से ठीक से संवाद न करके उन्होंने गलती की थी। उन्होंने किसी भी खतरे का सामना करने पर कछुए को अपना मुंह बंद करने और कसकर पकड़ने के लिए सचेत करने के संकेत के बारे में नहीं सोचा था। कहानी का नैतिक ये है कि किसी भी सफल उद्यम के लिए उचित संचार आवश्यक है। यदि कलहंस और कछुआ ने प्रभावी ढंग से संचार किया होता और एक संकेत के बारे में सोचा होता, तो त्रासदी से बचा जा सकता था।